हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पे अपने फोन पर पीडिये फाइल में कैसे पासवर्ड लगा सकते हैं इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो अगर आप लोग यहाँ पे अपने phone पर PDF फाइल में password लगाना चाहते हैं ताकि जब आप लोग यहाँ पे PDF फाइल को open करें तो वहाँ पे आप लोगों को password मनगे और जो भी password रहेगा उसको आप लोग यहाँ पे enter करेंगे तो आपका जो PDF फाइल है वो यहाँ पे open हो जाएगा तो यहाँ पे PDF फाइल में password लगाने के लिए आपको यहाँ पे एक application डाउनलोड करने पड़ेगी प्लेइ स्टोर से वो जो application रहेगा मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सा application यहाँ पे डाउनलोड करना है तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे PDF मर्ज लिखेंगे तो आपके सामने यह जो एप है वो आजाएगा फर्स्ट में आप लोग यहाँ पे उसको डाउनलोड कर लीजिए डाउनलोड करने के बाद आपको उसको open करना है जैसे ही आप लोग यहाँ पे इसको जो है open करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से दिखाई देगा तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आपको protect PDF का जो option आ रहा है वहाँ पे आपको click करना है अब यहाँ पे click करने के बाद आपको यहाँ पे select pdf file का option आता है तो दोस्तों आपको यहाँ पे click करना है और यहाँ पे click करने के बाद आपको इस तरीके से दिखाई देगा तो दोस्तो अब यहाँ पे आपको जो है जो भी पीडिये फाइल आपका है वो आप लोग यहाँ पे सलेक्ट कर लीजिए जहाँ पे भी आपने रखा है पीडिये फाइल वो सारी जो पीडिये फाइल है वो आप लोग यहाँ पे सलेक्ट कर लीजिए डाकुमेंट में जाके तो यहाँ पे मैं PDF फाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पे मैं देखता हूँ कि मेरा PDF फाइल कहाँ पर है तो मैं सबसे पहले आपको सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ तो गाईस यहाँ पे आप देख सकते हैं यह PDF फाइल को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पे आप जैसे ही कोई PDF्ट फाइल यहाँ पे select करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको password डालने को बोला जाएगा तो यहाँ पे आप लोग जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं वो आप लोग यहाँ पे दो बार जो है password लिख लीजिए जो भी आपका password है वो आपको यहाँ पे लिख लिना है और यहाँ से आपको जो है दो पहला आपका पास्वर लिखना और confirm करने के लिए एक बार वहीच password आपको दोबारसरी डालना है उसके बाद यहाँ पे आपको protect PDF पर क्लिक करना है अब यहाँ पे आपको उसको save पे click कर देना है अब यहाँ पे आप लोग जैसे ही save पे click करेंगे तो उसके बाद दोस्तों जब आप लोग उस PDF को open करेंगे इस तरीके से तो फिर यहाँ पे आपको इस तरीके से password डालने को बोला जाएगा उसके बाद जो भी password आप लोग यहाँ पे डालेंगे और open पे click करेंगे तो आपका जो PDF फाइल है वो दोस्तों यहाँ पे open हो जाएगा तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे PDF फाइल में password लगा सकते हैं तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए